तो हेलो, कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के nextinnovel के एपिसोड नंबर 260 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लूफेंग प्राइमरी रीजन में आ चुका होता है और वहाँ पे अपने मिशन को कर रहा होता है और अब फिर लूफेंग यहाँ पे थंडर गॉड से मिलने आया हुआ होता है और यहाँ पे थंडर गॉड आ भी चुके होते हैं और यहाँ पे लूफेंग अपने सेकंड ब्रदर को देख कर पूछता है कि तुम इतने जल्दबाजी में क्यों हो, आखिर मसला क्या है? तुमने मेल में कहा कि यहाँ पे कोई अर्जेंटली मैटर है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डर गया हूँ, अब बताओ हुआ क्या है? तो थंडर गॉड कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा अर्जेंट मैटर है। तो लूफेंग बैठते हुए पूछता कि बताओ। तो थंडर गॉड कहता है कि ये बिग ब्रदर के बारे में है। तो ये सुनकर लूफेंग शॉक हो जाता है कि क्या बिग ब्रदर। अब यहाँ पे देखा जाए तो प्रॉब्लम को फिक्स करने में लूफेंग से ज़्यादा माहिर बिग ब्रदर थे और इसी कारण लूफेंग ये सुनता तो शॉक हो जाता है कि आखिर हुआ क्या है। तो लूफेंग के एक्सप्रेशन भी सीरियस हो चुके हो तो बोलता है कि बताओ आखिर चल क्या रहा है। फिर थंडर गॉड कहते हैं कि ये कोई मजाक नहीं है और वो कहते हैं कि तुम्हें पता होना चाहिए कि यहाँ वो गानू यूनिवर्स कंट्री में पिछले दस सालों से रह रहे हैं। तो लूफेंग कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ। फिर वो कहते हैं कि जब तुमने क्वालिफिकेशन बैटल्स को किया था तो ब्रदर ऑलरेडी गानू यूनिवर्स कंट्री में आ चुका था और वो अपने टाइम सेक्टर लॉर्ड लुओ के साथ ही था और उसके साथ कल्टीवेशन कर रहा था। और फिर वो आगे कहते हैं कि इसी दस सालों में वो गानू यूनिवर्स कंट्री में रहे थे, जहाँ पे वो nine grade first class administration planet the jade dome planet में रह रहे थे, लेकिन वहाँ पर वो रहते समय एक लड़की के प्यार में पागल हो गए। तो ये सुनकर लूफेंग पूछता कि क्या तुम मजाक तो नहीं कर रहे हो, आखिर बिग ब्रदर होंग का रिलेशन एक लड़की के साथ कैसे हो सकता है? अब यहाँ पे हमें बताया जाता है कि निर्वाणा पीरियड के दौरान होंग की वाइफ ऑलरेडी मारी जा चुकी थी और यहाँ पे उसकी दो बेटियां भी थी, लेकिन यहाँ पे उसे विश्वास नहीं होता कि होंग को एक और लड़की से प्यार हो गया है। अब यहाँ पे होंग की जो मेंटल स्टेट है उससे देखकर तो ये नहीं लग सकता था। और फिर थंडर गॉड कहते हैं कि मैं भी इतना क्लियर नहीं हूँ, लेकिन ये सच है, तुम्हें ये जानना चाहिए तुम्हें बिग ब्रदर के कैरेक्टर के बारे में, उसे जो चीज़ चाहिए वो लेके रहता है, इसलिए वो अभी इसके प्यार में पागल है तो उसे वो लड़की चाहिए। तो लूफेंग भी हामी भरता है। और फिर यहाँ पे आगे पूछता है लूफेंग कि क्या ये कोई मजाक तो नहीं ना है। अब यहाँ पे लूफेंग पूछता है कि आखिर कारण क्या है, क्या यहाँ पे कोई एब्सोल्यूट वॉरियर उस लड़की से प्यार करता है, आखिर होंग को रोक कौन रहा है? तो यहाँ पे थंडर गॉड कहते हैं कि नहीं, यहाँ पे ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके सामने कोई भी पावरफुल बीइंग उससे प्यार नहीं करता है, बल्कि उसकी फैमिली ही इसे रोक रही है। तो ये सुनकर लूफेंग पूछता है कि आखिर रीजन क्या है। तो यहाँ पर थंडर गॉड कहते हैं कि मुझे भी आइडिया नहीं है, बस ये समझ लो कि उसकी फैमिली ही उसको रोकने की कोशिश कर रही है। तो लूफेंग पूछता है कि कौन सी फैमिली है।
आखिर उस फैमिली में कितने अनडाइंग बीइंग है मुझे बताओ। अब यहाँ पे लू फैंग की जो स्टेटस है वो शायद इससे सॉल्व कर सकता है। और फिर थंडर गॉड कहता है कि मैं भी अच्छे से नहीं जानता हूँ, लेकिन तुम्हें अपने बिग ब्रदर से पूछना चाहिए, तभी तुम्हें उससे पता चलेगा। तो लू फैंग भी कहता है चलो मैं उनसे देखता हूँ। और अब फिर उसके सामने स्क्रीन आ जाता है जहाँ पर वो अपने बिग ब्रदर को मेल भेजता है और थोड़ी देर बाद ही होंग खुद वहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे हमें होंग को दिखाया जाता है जो कहते हैं तुम दोनों आखिर तुम दोनों मुझे क्यों ढूंढ रहे हैं। तो यहाँ पे लू फैंग कहता है कि बिग ब्रदर यहाँ पे बैठो और थंडर गॉड भी लू फैंग और होंग की तरफ देख रहा होता। और अब फिर उन दोनों को ऐसा देखते हैं होंग कहता है कि क्या थर्ड ब्रदर तुम्हें भी इसके बारे में पता चल गया। तो यहाँ पे लू फैंग कहता है कि हाँ मुझे भी पता चल गया। और वो पूछते हैं कि बिग ब्रदर क्या तुम सीरियस हो। तो होंग भी कहते हैं कि हाँ मैं सीरियस हूँ। अब यहाँ पे होंग की जो मेंटल स्टेट है उसके साफ पता चल रहा था कि होंग बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, वो उसको पाना चाहता। और अब फिर लू फैंग स्माइल करते हुए कहता है कि मुझे कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि, कि कोई एक वुमेन भी होगी जो मेरे बिग ब्रदर को अटैक कर पाएगी। और यहाँ पे वो कहते हैं कि सच में होंग तो अपने प्यार में पड़ चुका है। और अब फिर लू फैंग पूछता है कि बिग ब्रदर आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो होंग कहते हैं ये बस थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो लू फैंग पूछता है कि बिग ब्रदर मुझे बताओ उसके फैमिली के बारे में, आखिर उस फैमिली के पीछे कौन सा अनडाइंग बीइंग है, उसकी सिचुएशन क्या है, अगर होगी तो मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगा। अब फिर होंग लू फैंग की तरफ ही देख रहे होते हैं और लू फैंग भी होंग की तरफ देख रहा होता है। और होंग कहते हैं कि लगता है इस बार मुझे अपने थर्ड ब्रदर को ट्रबल में लाना ही पड़ेगा। और वो कहते हैं कि जो फैमिली है उसको जीसी फैमिली कहा जाता है, जो कि 300 एस्ट्रिक्रोट फैमिली है ग्रांड यूनिवर्स कंट्री में, और जहाँ पे उसकी लड़की है उसका जिंग किंग नाम है। और होंग ने डायरेक्टली कह दिया होता सब चीज़। और अब फिर ये सुनकर उसके सामने देखने लगते हैं। और लू फैंग को दिखाया जाता है जिसके सामने स्क्रीन आ चुका होता है और इसी के बगल में होंग और थंडर गॉड भी बैठे हुए थे। लू फैंग कहता है सर्च करो यहाँ पे उसे 300 एरिस्टोक्रेट फैमिलीज के बारे में और इसकी इंफॉर्मेशन निकालो कि उसमें कितने अनडाइंग बीइंग है और उसकी इंफॉर्मेशन जी कियांग के बारे में निकालो। अब यहाँ पे लू फैंग की अथॉरिटी जो कि प्राइमरी रीजन में होने के कारण वहाँ पे उससे बहुत ज़्यादा अथॉरिटी मिलता है कि वो बहुत सारी डिटेल इंफॉर्मेशन को गैदर कर सकता है। और हमें दिखाया जाता है स्क्रीन पे जहाँ पे कई सारे आर्टिकल्स इंफॉर्मेशन स्क्रीन पे आ जाते हैं, पूरा स्क्रीन वही इंफॉर्मेशन से भरा हुआ था। अब फिर थंडर गॉड वहाँ पे देखते तो बहुत सारे इंफॉर्मेशन को देखकर पूछते हैं कि आखिर हम लोग इन सब चीज़ों को क्यों नहीं देख पाए। तो लू फैंग हंसते हुए कहता है कि ये सारे इंफॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल है और इन सब को तुम सब नहीं देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे वर्ल्ड यूनिवर्स नेटवर्क में अथॉरिटी मेरे पास है कि मैं इन बैरियर से आगे जाके इन सारी इंफॉर्मेशन को निकाल सकता हूँ। और आप फिर वहाँ पे लू फैंग एक आर्टिकल पे टैप करता है और जैसे ही वो खुलता है वहाँ के सारे इंफॉर्मेशन को देखकर वो भी स्टन हो जाता है और शॉक हो जाता है। तो जिसे देखकर थंडर गॉड और होंग उससे पूछते हैं कि आखिर मसला क्या है। तो लू फैंग हंसते हुए कहता है कि यहाँ पे जो अथॉरिटी रिक्वायर है वो भी इतनी ज़्यादा ऊंची नहीं है और मैं तुम्हें ये वर्चुअल यूनिवर्स में बैठा सकता हूँ। और वो कहता है कि तुम सबको ये जानना चाहिए कि इस गानू यूनिवर्स कंट्री में टोटल थर्टी थाउजेंड स्टार फील्ड्स मौजूद है और वहाँ पे अनडाइंग बीइंग्स भी रहते हैं जिनकी अकेले में तादाद हजारों और दस हजारों में है और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं और यहाँ पे कईयों को ही एम्पायर लेवल का टाइटल मिला हुआ है। और अब फिर यहाँ पे वो सारी चीज़ें एम्पायर के बारे में बताता है क्योंकि होंग को उतनी जानकारी नहीं थी और वो एग्जाम्पल में बताता है कि जैसे ट्रू यंग एम्पायर, उनके पास भी एक एम्पायर टाइटल है और वो एम्पायर लेवल के अनडाइंग बीइंग है और सबकी अलग अलग ताकत होती है उनके हिसाब से। और यहाँ पे लुफेंग इन सब बातों को समझाता है जिसको मैं स्किप करता हूँ। अब यहाँ पे वो आगे क्या आता है कि गानू यूनिवर्स कंट्री में टोटल 32 एम्परर्स है, वहीं पे 268 ऑफिशियल्स है और यहाँ पे वो सभी 300 एम्परर और ऑफिशियल मिला के होते हैं और वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है और उनकी संख्या भी बहुत ज़्यादा है। और देखा जाए तो उनमें कई सारे कैटेगरीज ऑफिशियल की हैं। अब यहाँ पे होंग और थंडर गॉड लू फेंग की बातों को बड़े ध्यान से सुन रहे होते हैं और लू फेंग कहता है कि ये जीसी फैमिली यहाँ का territory snow border star field में मौजूद है और उसकी फैमिली एंचेस्टर पहली एंचेस्टर फैमिली है जिसका नाम टियांग चैन था, जिसने अपने फैमिली को बनाया था और उसी के नाम से ये फैमिली बनता आ रहा है और उसका official level silver snow official है। और वो कहता है कि सिल्वर स्नो ऑफिशियल अपने साथ 300 एम्परर ऑफिशियल को लेके चलता है जो कि आराम से एक कंट्री लीडर को बना सकता है और वो उसी लीडर के फेवर में आता है। और अब फिर लू फेंग ऐसे ही कई सारे बातें बताता है। अब ये सारी बातें सुनकर थंडर गॉड कहते हैं कि ये तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन होंग अभी बहुत ज़्यादा शांत होता है और लू फेंग ऐसे ही कंटिन्यू करके जी किंग के बारे में बताता है जिसको कि होंग पसंद करता है। और अब फिर वो कहता है कि ये एक यूनिवर्सल लेवल 9 की बंदी है जो कि रियल एब्सोल्यूट जीनियस है इस काउंटलेस ईयर में और वो यूनिवर्स मर्सनरी अलायंस की कोर मेंबर है। तो ये सुनकर होंग भी शौक हो जाता है कि क्या वो यूनिवर्स मर्सनरी अलायंस की कोर मेंबर है। और अब फिर यहाँ पे थंडर गॉड भी शौक हो गया होता है। अब फिर यहाँ पे हमें बताया जाता है उन ग्रेट फाइव लेवियाथन्स के बारे में जिसके बारे में आपको पहले से ही पता है, इसको मैं स्किप करता हूँ। और अब फिर होंग के एक्सप्रेशन भी कॉम्प्लेक्स हो चुके थे, उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वो ऐसे कर सकती है और वो एक कोर मेंबर हो सकती है। और अब फिर ये सारी बातें सुनकर होंग लू फेंग से कहते हैं कि मैं इस बात से बिल्कुल भी ऐतराज़ नहीं करता हूं कि वो कोर मेंबर है यूनिवर्स मर्सनरी अलायंस की या फिर नहीं, उसका मेरे रिलेशनशिप से कोई लेना देना नहीं है। और वो कहता है थर्ड ब्रदर तुमने सारी इन्फॉर्मेशन को देख लिया कि ये जीसी फैमिली मुझे अपने रिलेशनशिप में आने से रोक रही है, क्या तुम्हें इस समस्या का समाधान है? तो लू फेंग कहता है कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। तो होंग उससे कहते हैं शुक्रिया। अब फिर लॉन्ग फेंग अपने हंसते हुए कहता है बिग ब्रदर तुमने मुझे कई सालों से मदद की है और अब मेरी बारी है तुम्हारे इस फेवर का लौटाने की, इसलिए शुक्रिया कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब ये सुनकर होंग भी हंसने लगते और यहाँ पे वो सब बात करने लगते हैं। और अब हमें सीन चेंज कर यूजियांग माउंटेन लू फेंग प्राइमर रीजन विला का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग अपने डेस्क पे बैठा हुआ होता है और वहाँ पे बबाता लू फैंग को टीज करते हुए कहती है कि क्या तुम्हें मुसीबत हो रही है। तो लू फैंग स्माइल करते हुए कहता कि कैसा मुसीबत, बिग ब्रदर ने मुझे हमेशा हेल्प किया है तो इस बार मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं उसका हेल्प करूं। अब ये देखा जाए जो मैटर है वो छोटा लग रहा है, इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, इसको सिर्फ टाइम चाहिए और मेरी चॉइस चाहिए कि मैं इसको कंप्लीट कर सकूं। तो बबाता भी उससे क्यूरियस होते हुए पूछती है कि चॉइस आखिर कैसा चॉइस। तो लू फैंग कहता है कि मेरे पास दो रास्ते इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। पहला तो मैं अपने टीचर टूयान से कहकर उनसे अपने स्टेटस से गानू यूनिवर्स कंट्री को ये मना सकता हूँ और उनका जो स्टेटस है गानू यूनिवर्स कंट्री भी उसके सामने रिस्पेक्ट शो करेंगे और वो सिल्वर स्नो ऑफिशियल उनके सामने कुछ भी नहीं कर सकते हैं और यही सबसे ईजिएस्ट और डायरेक्ट मेथड होने वाला है। लेकिन कुछ भी हो मैं अपने टीचर को बार बार मुसीबत में नहीं डालना चाहता हूँ। अब भले ही मेरे टीचर प्रोटेक्टिव और पार्शियल है, लेकिन मैं फिर भी ओकेशनली ऐसे करते करते उनको अपना काम नहीं करवा सकता हूँ। तो ये सारी बातें सुनकर बबाता उससे पूछती तो तुम्हारा दूसरा चॉइस क्या है। तो लू फैंग कहता है कि दूसरा चॉइस है कि मुझे अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू कर लेना चाहिए और जैसे ही मैं अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू करूंगा तो गानू यूनिवर्स कंट्री या फिर वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के रूल के मुताबिक यहाँ पे जितने भी गानू डिपार्टमेंट अपर ऑचलंस हो गए या फिर हाईएस्ट अथॉरिटी होगी वहाँ पे मुझे जाना होगा, वहाँ पे मुझे एक पोजीशन मिलेगा और वहाँ के जितने भी अथॉरिटी हो गए हायर लेवल के उन्हें मुझे रिस्पेक्ट शो करना होगा और ये सारे लोग वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के सामने कुछ नहीं है। अब यहाँ पे लू फैंग प्राइमरी रीजन मेंबर्स था जिसके कारण उसकी अथॉरिटी बहुत ज़्यादा थी और लू फैंग अगर वहाँ जाता तो उसकी अथॉरिटी भी बहुत ज़्यादा होती, वहाँ का पूरा जगह ही लू फैंग के सामने अपना सर झुकाता। और अब फिर बबाता ये सुनकर शौक हो जाती है और कहती कि क्या तुम ब्रेक थ्रू के लिए तैयार हो, और यहाँ कहती है कि क्या तुम अपने पुर्गेटरी एबिस को तो नहीं करना चाहते थे अपने ब्रेक थ्रू के पहले, क्योंकि तुम्हारा तो यही प्लान था कि अपने सबसे भयंकर मिशन को लास्ट में करोगे। तो लू फैंग कहता है कि मैं अभी यही बारे में सोच रहा हूँ। रफी यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे तीसरा मेथड भी है जो कि मुझे directly silver snow official Tian Chang Jin से मिलना होगा, लेकिन शायद वो इसमें नहीं मानेंगे, इसलिए मैं थर्ड मेथड में कोई भी गारंटी नहीं है। अब पहला मेथड में मैं सबसे ज़्यादा परसेंटेज है कि मैं इसमें सक्सेस हो पाऊंगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता हूँ। सेकेंड मेथड ही होगा कि मुझे गवर्नर बनना होगा और जैसा होगा वैसे मैं करूँगा, क्योंकि जितने ज़्यादा ह्यूज पावर होंगे यहाँ पे वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के द्वारा यहाँ पे गानू यूनिवर्स मुझे ज़रूर रिस्पेक्ट शो करेगी। और लू फैंग इसी सब के बारे में सोचता और कहता है कि अगर बात करें सेकेंड मेथड की तो मुझे अपने पुर्गेटरी एबिस को गिव अप करना पड़ेगा।
और यहाँ पे लूफेंग अभी कंफ्यूजन गैलेक्सी के बड़े सीक्रेट को खोज रहा था और लूफेंग को वहाँ पे कोई भी सीक्रेट नहीं मिला होता है। और पुर्गेटरी एबेस यहाँ का टॉप मिशन होने वाला था जो कि बहुत ज़्यादा सीक्रेट को अपने अंदर होल्ड करता है। और आप फिर लूफेंग के माइंड में सारे केलुओफे की सिचुएशन के बारे में याद आने लगती है कि कैसे वो अपने इम्पॉसिबल लेवल मिशन में मारा गया। लूफेंग यहाँ पे लालची नहीं हो सकता है क्योंकि इस सिक्स डेंजरस लेवल मिशन में उसने पल पर हंड्रेड नेट लिफ्ट को एक्वायर किया था जो कि उसके लिए बहुत बड़ा रिवॉर्ड होने वाला था। और फिर लूफेंग कहता है कि पुर्गेटरी एपेस एक टॉप मिशन है और मैं लगता है बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा हूँ, शायद मैं भी वहाँ मर सकता हूँ। और यहाँ पे लूफेंग कहता है शायद मुझे इस बार बैक स्टेप कर लेना चाहिए, मुझे उसमें नहीं जाना चाहिए क्योंकि मुझे अगर जाना होगा तो शायद मैं वहाँ मारा भी जा सकता हूँ। और वो कहता है कि चलो मुझे इस बार गिव अप कर लेना चाहिए। और फिर यहाँ पे मैं सीन चेंज कर लूफेंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वो अपने टीचर से मिलने जाता है। अब यहाँ पे ट्रुयान उससे पूछते हैं लूफेंग आखिर मैटर क्या है? तो यहाँ पे लूफेंग ट्रुयान की तरफ देखते हुए कहता है टीचर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में किसी भी वक्त ब्रेक थ्रू कर सकता हूँ, आपको क्या लगता है कि क्या मुझे अभी यूनिवर्सल लेवल या फिर अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में जाना होगा, आखिर मैं किसमें ज़्यादा परफेक्ट रहूंगा और आप बताएं आप मुझे क्या करना चाहिए। तो ये सुनकर ट्रुयान हंसते हुए कहते कि क्या तुम ब्रेक थ्रू को ऑलरेडी फील कर पा रहे हो? और वो कहते कि अगर ऐसा है तो तुम्हें ब्रेक थ्रू कर लेना चाहिए क्योंकि जो बात है तुम्हारी ट्रेनिंग की वो बहुत ही प्रूडेंट और कॉशियस होने वाली है और तुम्हें बहुत ही ब्रेव होना पड़ेगा। और आप फिर अगर तुम अपने डोमेन लॉर्ड लेवल को ब्रेक थ्रू कर लोगे तो तुम्हें बाकी सारे डोमेन लॉर्ड लेवल के जीनियसेस से कम्पीट करना पड़ेगा और तुम्हारा प्रेशर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसके लिए तुम्हारा बहुत अच्छा होगा कि तुम उन सबसे कम्पीट करोगे और तुम्हारी कॉम्प्रिहेंशन और भी ज़्यादा बढ़ेगी। ये सुनकर लूफेंग की आंखें चमक उठती हैं और यहाँ पर ट्रुयान फिर से कहते हैं कि तुम्हें आगे बढ़ना रहना चाहिए, तुम्हें खुद को हमेशा पुश करते रहना चाहिए। यहाँ पे सबसे ज़्यादा जरूरी ये है कि सेक्टर लॉर्ड लेवल में तुम्हारी कॉम्प्रिहेंशन ऑफ लॉ बहुत फास्टेस्ट होती है, यहाँ पे तुम बहुत अच्छे से सीख सकते हो और सेक्टर लॉर्ड की बैटल्स बहुत ज़्यादा ब्रूटल भी होती है जिसको तुम देख के सीख सकते हो। और तुमने तो पहले ही दो इम्पॉसिबल लेवल मिशंस को फिनिश कर दिया है और तुम्हारे पास एक और लास्ट चांस है। लेकिन इससे क्या होता है, अगर तुम्हें आगे फ्यूचर में कभी पॉइंट की जरूरत होगी तो तुम टीचर से मांग सकते हो, अपने पैसे से एक्सचेंज कर सकते हो अपने पॉइंट्स को। लेकिन यहाँ पे अभी तुम्हें इम्पॉसिबल लेवल मिशन से ज़्यादा वर्दी नहीं रखना चाहिए। अब यहाँ पे लूफेंग को वो सारी चीज़ें बताती हैं जो कि क्या करना चाहिए। और अब फिर ये सारी बातें सुनकर लूफेंग कहता है कि टीचर मैं समझ गया, मुझे अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू कर लेना चाहिए। तो ये सुनकर वो हंसते हुए कहते जाओ तुम्हें अपने आप को और भी पावरफुल बनाना होगा, तुम्हें स्ट्रांग होना पड़ेगा। और अब फिर लूफेंग भी हामी भरता, लूफेंग यहाँ पे अपने आप को ब्रेक थ्रू कराने वाला है। अब यहाँ पे हमें सीन चेंज कर आधे दिन का बाद सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लूफेंग अपनी वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के स्टाफ स्टेशन में रुका हुआ होता है।
और अब फिर लूफेंग वहां से आ चुका होता और जबकि गोल्डन हॉर्न बीस्ट और मोसा क्लैंसमैन अपने ब्रेक थ्रू को कंप्लीट कर चुके थे तो गोल्डन हॉर्न बीस्ट और ह्यूमन बॉडी को आराम से ये ब्रेक थ्रू किया जा सकता है। अब यहाँ पे लूफेंग की लाइफ कोर ऑलरेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल हो चुकी थी, इसलिए लूफेंग को कोई भी परेशानी नहीं होती यूनिवर्सल लेवल नाइन से डोमेन लॉर्ड लेवल में आने के लिए। और लूफेंग बड़ी आसानी से ब्रेक थ्रू कर लेता है। और आधे दिन बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वर्चुअल वर्स के कंपनी के स्टाफ लूफेंग के पास आते हैं और वो कहते हैं कि योर मैजेस्टी लूफेंग, हमारा जो कनेक्शन वर्चुअल वर्स कंपनी में है, हमने ये डिस्कवर किया कि आपने ऑलरेडी डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू कर लिया है और कंपनी के रूल्स के मुताबिक आपको इसे रियलिटी में कंफर्म कराना होगा। और वहां पे लूफेंग के सामने थ्री ब्लैक क्लोथ स्टाफ खड़े होते हैं और लूफेंग वहां पे अपने स्माइल को रिवील करता। अब यहाँ पे हमें बताया जाता है कि जितने भी क्वांटम कंप्यूटर है या फिर कॉन्शियसनेस इंडक्शन हेलमेट, यहाँ पे सब चीज़ ऐसे डिजाइन बने हुए कि वो आराम से किसी के बॉडी एबिलिटीज़ को स्कैन कर सकती है। और इसी फीचर्स के कारण लू फेंग के डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू करने के बाद वो सारे वर्चुअल वर्स के कंपनी के स्टाफ जान चुके थे। और अब फिर लू फेंग कहता है कि मैं समझ गया हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे ब्लैक क्लोथ स्टाफ बोलता है कि प्लीज़ आप अपने स्पीड एनर्जी और जेनेटिक एनर्जी को रिलीज कीजिए। तो लू फेंग ऐसा ही करता है और अपने स्पीड एनर्जी को रिलीज करता है और वो जाके वहां के एक मशीन में लगता है और वहां पे अलार्म बजने लगता है। और यहाँ पे लू फेंग की स्पीड एनर्जी और जेनेटिक एनर्जी दोनों डोमेन लॉर्ड लेवल वन में आ चुके होते हैं। और अब फिर वहां पे फिर से बंदा कहता है योर मैजेस्टी अपने खून का एक ड्रॉप दीजिए, हम लोग ये कंफर्म करना चाहते कि आपकी बॉडी इवॉल्व होके डोमेन लॉर्ड लेवल में आई है या फिर नहीं। अब यहाँ पे स्पीड एनर्जी और बॉडी दोनों की कल्टीवेशन अलग होती है, इसलिए उन्होंने दो बार चेक किया होता है। अब लू फेंग ऐसा ही करता है और वो अपने ब्लड ड्रॉप को गिराता है और यहाँ पे उसको भी स्कैन कर लेती है और लू फेंग का बॉडी भी यहाँ पे अपने डोमेन लॉर्ड लेवल वन में आ चुका होता है और यहाँ पे इस साड़ी को बड़ी आसानी से स्कैन किया जा रहा होता है। और अब फिर उसको आईडी कंफर्म करने के बाद वहाँ का लीडिंग स्टाफ लू फेंग की तरफ इस्तेमाल करते हुए कहता है योर मैजेस्टी जैसा कि रिजल्ट आ चुके हैं तो इसे वर्चुअल वर्स नेटवर्क में भेजा जा रहा है और आपको कॉन्ग्रेचुलेसन कि आपने अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू कर लिया है। तो लू फेंग कहता है थैंक. और फिर वो लीडिंग स्टाफ कहता है कि जैसा कि आपने अपनी आइडेंटिटी को कंफर्म करा लिया है तो रूल्स के मुताबिक आपको एक चांस मिलेगा अपने बॉडी को स्ट्रेंथन करने के लिए। और हमने पहली न्यूट्रिशन कैबिन को ले आया है जिसमें कई सारे न्यूट्रिशन लिक्विड मौजूद है, जिससे कि आप स्ट्रेंथ होकर डायरेक्टली डोमेन लॉर्ड लेवल नाइन पे जा सकते हैं। अब यहाँ पे जितने लोग भी कंफ्यूज है उसको मैं बता दूं, यहाँ पे एक न्यूट्रिशन केबिन नाम का होता है चैम्बर, जहाँ पे आप जाओगे सिर्फ आपको बैठना होता है, आप डोमेन लॉर्ड लेवल वन से नाइन में आराम से प्रमोट हो सकते हो। और लू फेंग ने इसी न्यूट्रिशन कैबिन का यूज करके यूनिवर्सल लेवल वन से नाइन तक में ब्रेक थ्रू किया होता है। अब यहाँ पे कंपनी इसलिए करती है क्योंकि आप अपने आप को ब्रेक थ्रू करने पे टाइम जाया न करें, अपने आप को सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन ऑफ लॉ और टेक्निक और टीचिंग्स को सीखने में लगा। और यहाँ पे हमें स्टोन गेट न्यूट्रिशन केबिन को दिखाया जाता है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव न्यूट्रिशन लिक्विड होता है। और यहाँ पे लीडिंग स्टाफ कहता है योर मैजेस्टी आप न्यूट्रिशन केबिन को सिर्फ अपने लिए यूज कर सकते हो। और यहाँ पर एक और चीज़ है, तो लू फेंग भी खड़ा होता है, उसको बड़े ध्यान से सुन रहा होता है और वो कहता है कि दूसरी बात ये है कि आप अपने डोमेन लॉर्ड लेवल में आ चुके हैं तो आपको बाहर भेजा जाएगा और रूल्स के मुताबिक आपको अपने होम रीजन में ही भेजा जाएगा। और जैसा कि आप गानू यूनिवर्स कंट्री से बिलोंग करते हैं तो क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि क्या आप गानू यूनिवर्स कंट्री में ही जाना चाहोगे या फिर आप किसी भी और यूनिवर्स कंट्री में जा सकते हो। तो लू फेंग कहता है कि मैं गानू यूनिवर्स कंट्री में ही जाना चाहता हूँ। तो ये सुनकर वो लीडिंग बंदा कहता है ठीक है, अब जैसा कि आप प्राइमर रीजन के मेंबर हैं और आपके पोजीशन गानू डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए वहाँ पर आपकी अथॉरिटी भी बहुत ज़्यादा हाई होने वाली है, इसलिए आपको बहुत ही जल्दी अपर एचएन से ये आदेश मिलेगा कि आपको वहाँ पे भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पे प्रोसेस सबसे जल्दी मंथ में भी हो सकता है, स्लोएस्ट भी आधा साल लग सकता है। तो लू फेंग हामी भरता है और फिर वो पर्पल आई स्टाफ कहता है कि सब चीज़ हो चुका है, इसलिए हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। जिसके बाद वहां का वो तीनों बंदा निकल जाता। और फिर हमें सिंचन के लू फेंग को दिखाया जाता, जहाँ पे उन सब के जाने के बाद लू फेंग अपने लिविंग रूम में आ चुका होता है और लू फेंग कहता है कि इनकी एफिशिएंसी जरूर स्लो है, यहाँ पे ऑर्डर के लिए एक महीने से लेके आधा साल लगने वाला है। अब यहाँ पे बगल में डायलन भी बैठा हुआ होता है और वो कहता है your majesty आप यहाँ पे प्राइमरी रीजन मेंबर्स हैं, इसलिए आपको यहाँ पे अथॉरिटी के लिए अपर एचलेंस की जरूरत है और यहाँ पे ये ऑर्डर बहुत ज़्यादा रेयर होते हैं क्योंकि आप यहाँ के जीनियस में से जीनियस है, इसलिए आपके लिए सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये प्रोग्रेशन सिर्फ आपके लिए ही किया जा रहा है। तो लू फेंग पूछता है ठीक है, और वो पूछता है कि बताओ आखिर मैं वहां पे जाऊंगा तो मेरी पोजीशन वहां पे क्या होगी। और यहाँ पे डायलिन उनसे बताता है कि यहाँ पे वर्चुअल वर्स कंपनी में गानू डिपार्टमेंट में भेजा जाए तो वहाँ पे नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में तीन टाइकून्स होते हैं। अब यहाँ पे टाइकून समझ लो एक पोस्ट है, जैसा कि यहाँ पे प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या फिर चीफ मिनिस्टर का मान लो, वैसे ही वहाँ पे पोस्ट है। और वो कहता है कि गानू डिपार्टमेंट एक सेपरेट मिलिट्री साइड बनाइए, उसका बिजनेस साइड है, आर्मी साइड है, और यहाँ पे इन तीनों साइड को संभालने के लिए तीन टाइकून्स बनाए हुए हैं और इन तीनों को एक दूसरे से संभालते हैं। तो ये सुनकर लू फेंग शॉक हो जाता है कि क्या उनकी अपनी आर्मी है। और यहाँ पे देखा जाए डायन आगे बताता है कि स्ट्रिक्टली स्पीक किया जाए तो वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी दो भागों में बटी हुई है। पहला मिलिट्री डिपार्टमेंट जो कि स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स को अपने अंदर शामिल करती है और ये वही होते हैं जो कि गानू यूनिवर्स कंट्री अपने कंट्री में न्यूचर करवाते हैं, जैसा कि वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी में यहाँ पे लू फेंग को न्यूचर करवाया गया। यहाँ पे दूसरा साइड है बिजनेस का। यहाँ पे ट्रिलियंस ऑफ वर्कर्स एक दूसरे से मिलकर काम करते अपने बिजनेस को ग्रो कराने के लिए। और यहाँ पे लू फेंग बड़े ही ध्यान से उन सारी बातों को सुन रहा होता है और आप फिर यहाँ पे आगे बताता है कि इस वास्ट यूनिवर्स में ट्रिलियंस ऑफ रेसेस है जिनमें कि टोटल 1008 यूनिवर्स कंट्रीज है और उन सबके पास अपने यूनिवर्स आर्मी मौजूद है। तो लू फेंग पूछता है कि ये यूनिवर्स आर्मी क्या है? तो डायलन कहता है कि यूनिवर्स आर्मी में सबसे वीकेस्ट भी यूनिवर्सल लेवल का होता है और यहाँ पे एक गैलेक्सी में यूनिवर्स सोल्जर बहुत ही रेयर होता है, लेकिन एक पूरे यूनिवर्स कंट्री में यहाँ पे 100 मिलियन यूनिवर्सल लेवल सोल्जर या फिर 1 मिलियन सेक्टर लॉर्ड बंदे को बनाना या फिर 10,000 अनडाइंग बंदे को बनाना ये पॉसिबल हो सकता है। और ये सब सुनकर लू फेंग अपनी सांसें थाम लेता है कि यहाँ पे 10,000 अनडाइंग बीइंग है जो कि इस पूरे आर्मी में है, तो न जाने ये पावर कितना ज्यादा होगा। और अब फिर डायलन आगे क्या आता है कि यहाँ पे यूनिवर्स आर्मी बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है और इसको मैनेज करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पे लू फेंग भी सोचता है कि आखिर इतनी टेरिफाइंग पावर आर्मी को कौन मैनेज करता है। तो यहाँ पे डायलन बोलता है कि यहाँ पे हर एक कंट्री अकेले नहीं चलाती है, वो सभी अपने वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी या फिर ह्यूज एक्स डोजो डिपार्टमेंट के द्वारा चलाई जाती है। और वहाँ पे एक बहुत बड़ा बंदा जाता है और उन सबको चलाता है और ये सब वो सब मिलकर चलाते हैं। तो लू फेंग शौक हो जाता है कि क्या यहाँ पे वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी और ह्यूज एक्स डोजो दोनों मिलकर चलाते हैं। तो डायलन कहता है कि हाँ ये आपने सही कहा है, आधा कंट्री वो चलाते हैं आधा वो, मतलब 1008 में से 504 वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी चलाते हैं और 504 ह्यूज एक्स डोजो चलाते हैं और बाकी में जो हुआ वो आपस में देख लेते तो लू फेंग शौक हो जाता है। अब यहाँ पे हमें ऐसी कई सारी चीजें बताई जाती हैं जो कि इसी आर्मी के रिलेटेड है और बस आप लोग इतना समझ लो कि वहाँ तीन टाइकून्स होते हैं जो कि यहाँ पे सब चीज चलाते हैं और उनके पास सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ होती है और एक टाइकून बनने के लिए उन्हें कम से कम ऑफिशियल लेवल अनडाइंग बनना पड़ता है। तो लू फेंग भी यहाँ इन सब बातों को सुनकर शौक हो गया होता है कि यहाँ पर जो पावर है वो उसके टीचर जितनी है ऑफिशियल लेवल की। और अब फिर यहाँ पे वो कहता है कि इन सारे टाइकून्स के अलावा यहाँ पे फोर टाइकून्स भी मौजूद है। तो ये सुनकर लू फेंग क्यूरियस हो जाता है और इसके बारे में पूछता है कि आखिर ये फोर टाइकून्स क्या है, अब यहाँ पे आखिर ये क्या करता है फोर टाइकून्स। तो डायलन हंसते हुए कहता है कि लगता है कि आप मैजेस्टी सारी इन्फॉर्मेशन को जमा करना चाहते हैं। तो लू फेंग कहता है कि हाँ। अब यहाँ पे लू फेंग का मेन प्रॉब्लम था होंग का प्रॉब्लम, जहाँ पे लू फेंग ने इसी कारण अपना डिसाइड किया कि वो डोमेन लॉर्ड लेवल में ब्रेक थ्रू करेगा। और यहाँ पे वो जब ब्रेक थ्रू किया तो इसके बाद उसने सारी इंफॉर्मेशन को गैदर करना शुरू कर दिया है ताकि अपने इस नए मिशन को पूरा किया जा सके। और यहाँ पे डायलन कहते हैं कि जितने भी प्राइमरी रीजन के मेंबर्स वहां भेजे जाते उनके पोजीशन सुपरवाइजिंग इनवॉइस से होता है और ये पोजीशन उन तीनों टाइकून के सिमिलर होता है। अब ये सुनकर लू फेंग पूछते हैं कि आखिर ये सुपरवाइजिंग इनवॉइस क्या करता है, क्या ये सिंपली नेम है या फिर इसमें कोई पावर भी है। अब यहाँ पे लू फेंग को लग रहा था जैसा कि हमारे अर्थ पे प्रेसिडेंट है इंडिया में और प्राइम मिनिस्टर, तो प्रेसिडेंट का सिर्फ नाम का ही होता है, असली पावर तो प्राइम मिनिस्टर के पास होता है।
लूफेंग यही सब बातों को सोच रहा था। यहाँ पे यहाँ पे लूफेंग के लिए पावर ही जरूरत थी, यहाँ पोजीशन से कोई मतलब नहीं था। और अब फिर डायलिन क्या था, ऑफ कोर्स उनके पास भी रियल पावर होती है और वो बहुत ज्यादा होती है। तो ये सुनकर लूफेंग भी थोड़ा सा हैरान होता है। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आखिर फोर्थ टाइकून की कितनी ज़्यादा पावर होती है। क्या लूफेंग वहाँ पे हायर अथॉरिटी बन के जाता है या फिर लूफेंग को वहाँ नीचे काम करना पड़ता है किसी और के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं इसी के बारे में। तब तक के लिए बाय।